जय हिंद एस्पिरेंट्स, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूं आप सबका SSBCrackExams channel पर। तो आज मैं आपसे बात करने आई हूं एक नया टॉपिक पर एंड आज का जो टॉपिक है that is related to India Myanmar border. तो अभी हाल ही में अमित शाह जी ने अनाउंस किया है कि जो इंडिया म्यांमार का बॉर्डर है उसको टोटल फेंसिंग कर दी जाएगी। तो चलिए जानेंगे आज के वीडियो लेक्चर में कि क्या रही है वजह इस पर्टिकुलर फैसले के पीछे एंड जो इंडिया और म्यांमार के बीच में एफआरएम जो साइन हो रखा है उसके ऊपर अब क्या इफेक्ट पड़ेगा। So the Union Home Minister Amit Shah announced that the center has decided to fence the entire length of the currently porous India-Myanmar border to stop the free movement of people. और ये जो डिसीजन लिया गया that is particular to aim to tackle the mass extremism and strengthen border security. तो जहाँ पे हम नेशनल सिक्योरिटी को वहाँ पहुँचते हैं या कुछ भी बॉर्डर्स जब आपकी कोलाइड करते हैं उसके बीच में सिक्योरिटी को लेके जब भी इशू होता है तो यस इस तरह का फैसला जरूरी है। सो, चलिए हम जानते हैं पूरी की पूरी अनाउंसमेंट है किसके रिलेटेड। सो, बात करें इंडिया और म्यांमार के बीच में, सो, हमारा है जो total border area that is around 1643 kilometre and उसी में पूरी की पूरी फेंसिंग कर दी जाएगी। आ, तो हम सब जानते हैं 2018 में एक एग्रीमेंट साइन किया गया था जिस एग्रीमेंट का नाम था फ्री मूवमेंट रेजिम। तो जो एफएमआर जब इम्प्लीमेंट किया गया था 2018 में, ये एक पर्टिकुलर स्टेप था भारत का एक्ट ईस्ट पॉलिसी की तरफ। एंड इसके दौरान ये था कि आप नॉर्मली जो भी बॉर्डर एरियाज पे दोनों तरफ लोग रहते हैं वो अराउंड 16 किलोमीटर विदाउट वीजा उसमें आ जा सकते हैं, मूवमेंट अलाउड थी। पर्टिकुलरली दो वीक्स के लिए वो उसमें स्टे कर सकते थे। एंड अब इसी बात में जब अगर इस फेंसिंग को कर दिया जाएगा तो बात की जा रही है कि यस ये जो एग्रीमेंट है इसको भी एंड कर दिया जाएगा। और ये सारी के सारा जो अनाउंसमेंट हुआ है that is when he was addressing, Amit Shah ji address कर रहे थे passing out parade of the Assam police commandos in Guwahati. इससे पहले भी अगर बात करें इंडिया और बांग्लादेश का बॉर्डर जो कि अराउंड 4096 किलोमीटर है, उसमें भी डबल फेंसिंग ऑलरेडी पहले से की गई है। एंड वो भी क्या टैकल करने के लिए जो हमें अनऑथराइज्ड एंट्री दिखती थी पीपल जो लोगों की वहां पर, उसी चीज को जो कंसर्निंग एक फैक्टर बन चुका था सिक्योरिटी के लिए पर्टिकुलर देश के लिए, उसी चीज को टारगेट करने के लिए उस फेंसिंग को भी किया गया था। बिकॉज इनकी मूवमेंट के दौरान जो सबसे ज्यादा टारगेटेड एरियाज है, जो सबसे ज्यादा इससे जो अफेक्ट होते हैं that was the north eastern states only. So India and border share the border, अगर बात करें अब डिटेल में देखते हैं कि जो मूवमेंट रिजीम बेसिकली म्यांमार के साथ है इंडिया की, वो डिटेल में है क्या। सो इंडिया और म्यांमार जो बॉर्डर शेयर करते हैं that is around the states of Manipur, Mizoram, Nagaland and Arunachal Pradesh. तो ये चार वो स्टेट्स हैं जिसके साथ म्यांमार अपना बॉर्डर शेयर करता है। तो porous border of which only सिर्फ 10 किलोमीटर का जो बॉर्डर है वो भी मणिपुर के साथ, उसको पहले से फेंस किया गया था। So the FMR was put in place in 2018, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया 2018 में ये पर्टिकुलर एग्रीमेंट साइन हुआ था।
एंड इसको उस टाइम पे enabling arrangement for the movement of people ऐसे भी कहा गया था। साथ ही फैसिलिटेट करता है ये regulation and harmonization of the already existing free movement rights of people along this particular border. तो उस पर्टिकुलर टाइम की बात करें सो ये एक हम स्टेप मान सकते थे कि एक हार्मनी के लिए या फिर इकोनॉमिक और सोशल इंटरेक्शन दोनों कंट्री के बीच में जो रहे, जो ट्रेडिशनल राइट्स है, जो एक कस्टमरी फ्लूडिटी है, एक कल्चर एक्सचेंज, इन सब पर्टिकुलर चीजें में कोई प्रॉब्लम ना है और वो दिन पर दिन एनहेंस होती जाए, इसी चीज के लिए इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट को साइन किया गया था। लेकिन अब बात जब सिक्योरिटी के ऊपर आ जाए तो ये हमें उन चीजों से थोड़ा पीछे हटके देश की सिक्योरिटी या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जो पर्टिकुलरली कन्फ्लिक्ट्स देखने को मिल रहे हैं उसके ऊपर स्टेप लेना जरूरी था। So the it would safeguard the traditional rights of the largely tribal communities. इस सोच के साथ ही 2018 में जो ये एग्रीमेंट साइन किया गया था कि दोनों साइड की जो ट्राइबल कम्युनिटीज है उनके बीच का जो कनेक्शन है या जो कॉपरेशन है उसमें हमें एनहांसमेंट देखने को मिलेगी। While the Chin people living in the Chin state of Myanmar contiguous with the Mizoram are of the same ethnicity as the Mizos and the Kuki-Zomis of the Manipur. तो बेशक बॉर्डर के आर पार रहते हैं, लेकिन ये जो उनकी एथनिसिटी, जो उनके पर्टिकुलर कम्युनिटी कह सकते थे वो सेम है। एंड जब वो सेम है तो yes we are having what a cultural same culture exchange हो सकता था, बिकॉज एक ही कम्युनिटी से बिलोंग करते तो काफी चीजें उनमें से मिलती है एंड उस चीज में कोई प्रॉब्लम ना आए एंड uh, कुछ अफेक्ट ना हो, तो इसी चीज को ध्यान रखते हुए 2018 में ये स्टेप लिया गया था uh, दोनों गवर्नमेंट से। So the Mizos, Chinas, Chins and the Nagas on the both sides of the border share close social, economic and day-to-day ties. जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ट्राइबल कम्युनिटीज के लिए बेसिकली ये जो एग्रीमेंट था that was very very important, क्योंकि जो उनका बेसिक कल्चरल कम्युनिटी के जो बीच में सिमिलैरिटीज थी वो सब वहां पर देखी गई। बट अब रिसेंटली क्या हो रहा था वहां पे कि सिक्योरिटी कंसर्न्स देखे जा रहे थे। So the rationale for this move is to check the influx of the illegal immigrants and drugs and gold smuggling. And कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा था कि मिसयूज किया जा रहा है इस एफएमआर एग्रीमेंट का बाय इंसर्जेंट ग्रुप्स, क्योंकि अटैक्स कर रहे थे इंडियन साइड पे एंड उसके बाद वो भाग के कहाँ चले जा रहे थे, म्यांमार में, एंड वो एस्केप करने के लिए। सो यस, ये uh, काफी ज्यादा कंसर्निंग फैक्टर भी था। The Indian-Myanmar border and its fluidity had grabbed attention last year with the outbreak of the ongoing conflict in Manipur in May. जब मणिपुर में हमने लास्ट ईयर कंफ्लिक्ट देखा तो उसके बीच में ये पाया गया कि जो इलीगल इमिग्रेशन है, जो इलीगली लोग वहां पे और वहां से अटैक्स करके भाग जा रहे हैं, सो यस उसी के बाद इस तरह का फैसला लिया गया। So when both the state government and the Meitei civil society referred to uncontrolled illegal immigration of Chin people from Myanmar as the root cause of the instability in the region. साथ ही इस पर्टिकुलर कंसर्न को रिस्पॉन्ड करते हुए मणिपुर जब अमित शाह जी वहां गए थे मई में, तो उन्होंने कहा था कि yes the tendering process for fencing another 80 kilometre, because 10 kilometre पहले से था, And another 80 kilometre of the border had begun service along the rest of the border. तो 10 किलोमीटर पहले से मणिपुर में फेंसिंग कराई गई थी, लेकिन ऑर्डर दिए गए थे कि 80 किलोमीटर और भी फेंसिंग करा दी जाएगी बिकॉज इमिग्रेशन ही रूट कन्फ्लिक्ट है उसके ऊपर बचाने के लिए। So he said, he said that the fears of a demographic change had been triggered by the settling of Kuki brothers in the forest of Manipur following the military crackdown against the Chin resistance movement in the Myanmar. साथ ही अब इस पे जब ये फैसला सामने आया तो ऐसा नहीं है कि जो हमने चार स्टेट नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम ये सारे के सारे एग्री हो गए हैं। नो, मणिपुर तो चाहता है कि यस जो पूरा जो म्यांमार बॉर्डर है उसको फेंस कर दिया जाए and the free entry of Myanmar national जो है उसको रोक दिया जाए बिकॉज एक accused stoking the ongoing ethnic conflict, क्योंकि जो मणिपुर में एथनिक कंफ्लिक्ट देखा गया वो कहीं ना कहीं वजह मानी गई थी इलीगल इमिग्रेशन। साथ ही में लेकिन जो मिजोरम एंड नागालैंड है वो इस पर्टिकुलर ऑप्शन के अगेंस्ट है, इस एग्रीमेंट के अगेंस्ट है कि फेंसिंग कराने के वो बिल्कुल अगेंस्ट है। उनका कहना यह है the dual move on the Myanmar front as the people on the either side of the international border in those states belong to the same ethnic communities. तो बोलने का मतलब ये है कि जो 2018 में जिस चीज को देख के जो यही था कि सेम एथनिक कम्युनिटीज दोनों तरफ रहती है, इस एग्रीमेंट को साइन किया गया था, आज ये खत्म हो रहा है। तो वहीं पर ये मिजोरम एंड नागालैंड का कहना है कि अगर ये फेंसिंग करा दी जाएगी तो जो हमारी एथनिक कम्युनिटीज दोनों तरफ सेम है तो उसमें कहीं ना कहीं डिवीजन देखने को मिलेगा, एक जो कॉपरेशन है वो खत्म हो जाएगा, जो एक सोशल टाइज है वो खत्म हो जाएंगे। बट ये अभी अमित शाह जी ने अनाउंस किया that for the fencing and जो फ्री रिजीम मूवमेंट होगा तो वो एंड हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि किसी को भी अब वहां से ट्रेवल करना होगा so they have to get a particular visa. So that was all for this particular update for the Indian Myanmar border fencing. अभी आपके स्क्रीन पे कुछ courses for SSB interview and हर महीने हमारे बैचेस बैठता आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही these are the courses for NDA CDS AFCAT, you can enroll in this particular courses. While enrolling you can use this discount code जो कि है warrior 10. So that's all for the day. Thank you so much for watching this video lecture. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।